Central nervous system is the like central government and peripheral nervous system is like the peripheral, like the state government या फिर जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सबसे पहले पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के पास जाती है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम ने सॉल्व कर दिया, बहुत अच्छी बात है। अगर वो सॉल्व नहीं कर पाया तो कहाँ भेज दी जाएगी? सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास, ठीक है। अगर सेंट्रल नर्वस सिस्टम में भी कोई सॉल्व नहीं है, स्पाइनल कॉर्ड जो है सबसे पहले उसके पास पहुंचता है। अगर स्पाइनल कॉर्ड भी सॉल्व नहीं कर पाई तब जाकर के वो कहाँ जाता है? हमारा ब्रेन के पास। ब्रेन में क्यों? ब्रेन में क्योंकि कॉन्शियस एक्टिविटी होती है। कॉन्शियस का मतलब बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स फंक्शंस परफॉर्म होते हैं, जैसे कि प्लानिंग, इंटेलिजेंस, ये जो चीजें हैं वो हमारा ब्रेन करता है। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से हमने कोई गर्म चीज पे हाथ रख दिया, अब इस चीज के लिए सोचना थोड़ा ना है कि वो उसको हटाना है वहां से हाथ या नहीं हटाना है, इतने में तो हाथ जल जाएगा, राइट। तो ऐसा होता है कि दरअसल हमें अगर कुछ मोटर, मोटर मतलब हाथ पैर हिलाने होते हैं, तो हमें उसमें सेंट्रल नर्वस सिस्टम को इन्वॉल्व करना जरूरी होता है। तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के पास एक मैसेज जाता है, ठीक है। अब इसने कहा कि इसमें तो भाई हमें हाथ हटाना पड़ेगा, तो ये डिसीजन मैं नहीं ले सकता। यहाँ पे जो प्लेक्सस होगा वो मना कर देगा कि ये डिसीजन मेरा नहीं है, ठीक है। मैसेज ट्रांसफर किया जाएगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम को। अब सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ये डिसाइड किया जाएगा कि कौन इस बात को संभालेगा। स्पाइनल कॉर्ड में ये बात संभाली जा सकती है, पता लगा हाँ स्पाइनल कॉर्ड की ये बात संभाल सकता है। क्यों? क्योंकि स्पाइनल कॉर्ड ज्यादातर बेटा क्या देता है, हमारा रिफ्लेक्स संभालता है। रिफ्लेक्स मतलब, रिफ्लेक्स आप इसको ऐसे समझिए कि आपको, आपने एक इनपुट दिया और हमारा जो, अ, स्पाइनल कॉर्ड है वो आपको एक आउटपुट देगी। आपने एक इनपुट दिया, आपको एक आउटपुट मिलेगा, ठीक है। ये बिल्कुल इसी तरीके से है कि आपने वीडियो गेम में एक कॉइन डाला और आपको बदले में क्या मिलता था, एक चांस मिलती थी खेलने के लिए, राइट। तो यहाँ पे क्या है, आप सिग्नल दोगे वो आपको रेस्पॉन्स देगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जैसा कि कैलकुलेटर में होता है, आपने इनपुट दिया आपको आउटपुट मिलता है, है ना। तो इसी तरीके से उस पूरे के पूरे सिस्टम को क्या कहते हैं, उस पूरे पाथ को क्या कहते हैं हम, रिफ्लेक्स बोल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहने का छोटा सा मतलब ये है कि वो प्रोसेस इंफॉर्मेशन जो है, जैसे हमने गर्म चीज हुई, वो कहाँ पे प्रोसेस होगी, स्पाइनल कॉर्ड के लेवल पे प्रोसेस हो जाएगी। ब्रेन को इन्वॉल्व करने की जरूरत नहीं है। हाँ, हालांकि ब्रेन, ब्रेन को बाद में पता लगेगा, क्योंकि हमने मोटर न्यूरॉन का यूज करा है तो उसमें ब्रेन को बाद में पता लगेगा, लेकिन वो सिचुएशन को हैंडल पहले ही कर लिया गया है। तो इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स, इतना ज़्यादा फास्ट सिस्टम है हमारा। अब इस, इसको और समझने के लिए हम आ जाते हैं ह्यूमन न्यूरल सिस्टम के बिल्कुल बेसिक चीज़ पे। क्या पढ़ते हैं हम कि human neural system is actually divided into two parts. कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है बेटा? दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, ठीक है। अब इसको बिल्कुल सिंपल करके पढ़ते हैं। तो सबसे पहला पार्ट जो है that is called the central nervous system.
क्या बोलते हैं? Central nervous system. जो दूसरा पार्ट आता है सेंट्रल से दूसरा, that is called the peripheral nervous system और द पीएनएस। तो इसको बोलते हैं पेरिफेरल। ये पेरिफेरल न्यूरल सिस्टम का या मतलब क्या है? पेरिफेरल का मतलब होता है साइड में। तो जैसा कि अभी हमने यहाँ पे ब्लू वाली लाइंस जो रिप्रेजेंट करी है, ये दरअसल पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम के फिर दो पार्ट्स आ गए। बिल्कुल, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में मैंने अभी दो पार्ट्स ड्रॉ किए, कौन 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 से? एक तो हमने पढ़ा अभी भी ब्रेन, देखो यहाँ पे हमने पढ़ा था ना बीच में जो हमने येलो कलर से ड्रॉ कर रखा है, एक तो हमने कहा था ब्रेन है और एक स्पाइनल कॉर्ड। तो बिल्कुल ये दोनों के दोनों सेंट्रल नर्वस सिस्टम में आते हैं। कौन कौन? ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, ये दो चीजें। ओके, अब ब्रेन के बारे में हम पढ़ेंगे, स्पाइनल कॉर्ड के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का क्या? तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या होता है दरअसल, जितने भी हमारी नर्व्स होती है ना, जो हमारी सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड है, जितनी भी हमारी नर्व्स हैं जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड है, यानी कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से जो रिलेटेड है, वो क्या बना रही है? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बना रही है। क्या बना रही है? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। अब इसके बारे में और भी पढ़ेंगे। एक्चुअली क्या होता है कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में दो टाइप के फाइबर्स होते हैं। अब जब नर्व है तो उसमें दो टाइप के फाइबर्स होते हैं, ठीक है। अब कौन-कौन से फाइबर्स हैं उसको हम पढ़ लेते हैं। तो देखो बेटा, इसमें ना दो टाइप के फाइबर्स होते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, मतलब कि ये हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, अगर हम कहें this is the C N S, है ना, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। तो एक तो इंफॉर्मेशन लेके जाएगा और एक इंफॉर्मेशन सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक लेके जाएगा और एक इस इंफॉर्मेशन सेंट्रल नर्वस सिस्टम से ऑर्गन्स तक लेके जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पे हैं हमारे ये ऑर्गन्स, तो ऑर्गन्स से सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक ले जाने वाला एक चाहिए और एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम से ऑर्गन्स या मसल या मतलब जो भी हमारा जहां तक सिग्नल जाना है वहां तक वो चाहिए। तो ये जो फाइबर्स हैं जो ये काम करेंगे, जो पहुंचाने का जो काम करते हैं, वो होते हैं हमारे फाइबर्स, ठीक है। अब कौन सा कौन सा फाइबर है? तो सबसे पहले फाइबर्स ऐसे जो इंपल्सेस ट्रांसफर करते हैं ऑर्गन से लेकर के सीएनएस तक। कहां से? ऑर्गन से लेकर सीएनएस तक। तो वो होते हैं बेटा एफरेंट, एफरेंट फाइबर्स।
ठीक है, तो जो अराइव करेगा सीएनएस में that is the efferent. तो मैंने आपको पढ़ाया था ये एफरेंट का मतलब अराइवल, ठीक है, efferent is related to arrival. अब सीएनएस से जो एग्जिट करेगा that will be called as efferent, ठीक है, तो ई से एग्जिट और ई से ईफ्रेंट, तो इसको हम जो यहाँ से एग्जिट करेगा that will be efferent. तो यहाँ पे दो टाइप के फाइबर्स हमें पता लग गए, तो यानी कि एक एफरेंट फाइबर होता है और एक ईफ्रेंट फाइबर होता है, ठीक है, ओके। अब वापस आ जाते हैं। तो इस पीएनएस जो है ये पेरिफेरल नर्वस सिस्टम एक्चुअली में इसके दो पार्ट्स होते हैं। कितने पार्ट्स हैं? दो पार्ट्स। एक्चुअली में आपकी बुक में तो ये तीन पार्ट दे रखे हैं, तो तीनों ही पढ़ लेते हैं, ठीक है, ओके। तो एक है हमारा, अ, somatic neural system, uh, sorry somatic, somatic neural system, और फिर एक है हमारा ऑटोनॉमिक, ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम, ठीक है, और एक है हमारा विसरल न्यूरल सिस्टम। क्या है? Visceral, uh, V I S, visceral neural system, ठीक है। अच्छा, सोमैटिक न्यूरल सिस्टम क्या करता है? सोमैटिक न्यूरल सिस्टम क्या करता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम से जो हमारी, अ, अ, वॉलंटरी मसल्स हैं वहाँ तक सिग्नल लेके जाता है। क्या करता है? जो हमारा, जो हमारा सीएनएस है, सीएनएस से कहाँ लेके जाएगा? जो हमारे स्ट्रेटेड मसल्स हैं या जो स्केलेटल मसल्स हैं, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं स्केलेटल, स्केलेटल मसल्स तक लेके जाता है। ऑटोनॉमिक क्या करता है? ऑटोनॉमिक इसमें क्या करता है? सीएनएस से इनवॉलेंट्री तक लेके जाता है। इनवॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री को हम क्या बोल देते हैं? स्मूथ मसल्स, है ना, तो स्मूथ मसल्स तक लेके जाता है। ओके, हमें पता लग गया। ओके, अब ये जो विसरल है ये क्या करता है? एक्चुअली में ये ना बहुत बड़ा एक नेटवर्क है, कॉम्प्लेक्स है। तो इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आ जाती हैं? देखो, इसके अंदर एक तो नर्व्स आ जाती हैं, बहुत सारी नर्व्स आती हैं, बहुत सारे तो इसके अंदर फाइबर्स आते हैं, बहुत सारे इसके अंदर गैंग्लिया आते हैं, ठीक है, और बहुत सारे तो इसके अंदर प्लेक्ससेस आते हैं। हमने पढ़ा था ना अभी प्लेक्ससेस, प्लेक्ससेस आते हैं, ठीक है। तो तब जा कर के ये क्या बनाता है, पूरा सिस्टम बनाता है। लेकिन इसमें होता क्या है, इम्पल्सेस ट्रैवल करती हैं from the central nervous system to the ये जो नर्व्स, फाइबर, गैंग्लिया, प्लेक्सस, वहाँ तक सेंट्रल, वहाँ तक ट्रैवल करती हैं। सो फ्रॉम द सीएनएस, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि सीएनएस से कहाँ ट्रैवल करती है, नर्व, फाइबर, गैंग्लियन, प्लेक्सस तक, ठीक है। अब ये जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है ना, इसके अगेन फिर फर्दर पार्ट्स डिवाइडेड है। हालाँकि हमें उसको पढ़ना नहीं है, उसकी डिटेल हमारे सिलेबस में इतनी ज़्यादा नहीं है, बट क्योंकि हमारे में केवल इंट्रोडक्टरी दे रखा है तो थोड़ा बहुत हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें आता है बेटा, एक तो आता है सिंपैथेटिक, सिंपैथेटिक न्यूरल सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक न्यूरल सिस्टम। ये होता क्या है सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक? दरअसल ऐसा होता है कि अगर हमें कोई एक काम कराना है, जैसे कि जो हमारी जो आइरिस है, आपने पढ़ा है ना, जो हमारी आइरिस होती है वो क्या करती है, अमाउंट ऑफ लाइट को कंट्रोल करती है। वो प्यूपिल जो, जो हमारी डायलेट हो जाती है और प्यूपिल जो हमारी कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है ना, तो लेट्स से प्यूपिल का जो कॉन्स्ट्रिक्ट करा रही है, कॉन्स्ट्रिक्ट मतलब साइज जो कम करा रहा है, ठीक है, अगर वो मैं कह रहा हूँ कि वो पैरासिम्पैथेटिक का काम है तो उसको डायलेट कौन कराएगा, सिंपैथेटिक काम कराएगा, ठीक है। अगर मैं कह रहा हूँ कि हमारी बॉडी में मसल को, स्मूथ मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कौन करा रहा है, सिंपैथेटिक करा रहा है, तो उसको रिलैक्स कौन कराएगा, पैरासिम्पैथेटिक कराएगा। यानी कि अपोजिट, अपोजिट काम करते हैं एक दूसरे के। तो जो काम सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम करेगा उसका अपोजिट काम पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम करेगा, ठीक है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी दिया आइरिस का एक, एक प्यूपिल का दिया, प्यूपिल डायलेशन और प्यूपिल कॉन्स्ट्रिक्टरी, फिर हमने मसल्स का पढ़ा, ऐसे ही हम स्फिंक्टर्स का पढ़ सकते हैं, अलग-अलग एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, ठीक है। तो वो हम पढ़ेंगे जब फर्दर डिटेल पढ़ेंगे।